सोलन के कंड़ा घाट में आज शहरी विकास मंत्री सुरेश भार्दवाज ने करोड़ रूपे की सौगात नगर पंचायत कंड़ा घाट को दी कंड़ा घाट पहुँचने पर लोगों कुद्वारा मंत्री का जोरदा स्वागत किया गया शहरी विकास मंत्री ने 60 लाख रूपे की लागत से निर्मित नगर पंचायत कंड़ा घाट के कारयाले का लोरकार पन किया उन्हें नगर पंचायत कंडा घाट के वाड नमबर 3 में 9 लाख रुपए की लागत से पड़ाओ मैदान में ओपन पार्किंग का पक्का करने के लिए वाड नमबर 5 में राजेश्वरी मंदिर के 9 लाख रुपए की लागत से किये गए सुंदर्य करन का वाड नमबर 5 इस्थित हनुमान मंदिर में 7 लाख रुपए की लागत से निर्मित शिशुपार्क वाड नमबर 5 में प्राथमिक पाठशाला से डिपक ठाकुर के आवास तक 5 लाख रुपए की लागत से निर्मित संपर्क मार्क था वाड नमबर 7 में 9 मंत्री सुरेश भार्दवाज ने कहा कि वर्तमान प्रदेश सरकार ने अपने चार वर्ष के कारेकाल में स्वास्त सिक्षा सडक निर्मांध था अधार भूत सुविधाओं के स्रीजन के माध्यम से समाज के सभी वर्गों का कल्यान सुनिश्चित बनाया है शहरी विकास मंत्री सुरेश भार्दवाज ने बताया कि प्रदेश सरकार प्रदेश के स्वर्ग्य विकास सुनिश्चित कर रही है उन्होंने कहा कि नगर पंचायत कंड़ा घाट में भी सरकार के कारेकाल में विकास हुआ है ने कहा कि नगर पंचायत नगर निगम के विकास में धन की कमी बाधा नहीं बनने देगी वो प्रदेश की सभी नगर निगमों वो नगर पंचायतों का सम्मूचित विकास होगा करते दिया है जो नगर में पार्क की आपसकता जी तहीं जो है वो पक्रेंश की आपसकता जी रास्ते जो है वो पक्के होने थे या रास्ता बनना था सब काम को जो है अपने हाथ के लेकर के इन्होंने एक साथ करते हैं और किसी वी समस्याता समधान करना हो उसके लिए जो है वो चाहे किसी वी स्था पर जाए उनको जाना पड़े वहां पर शूंचते हैं हिमाचल प्लस न्यूज के लिए सोरं से जैस्मिन की रिपोर्ट झाल झाल